वीवो ने अपना एक और 5G smartphone Indian market में लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम है vivo Y75 और इसी की सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। इसकी प्राइस क्या रखी गई इंडियन मार्केट में, इसमें आपको क्या क्या स्पेसिफिकेशन मिल जाते हैं, क्या क्या इसमें आपको फीचर मिल जाते हैं और इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से आपको इसको परचेस करना चाहिए या नहीं, इसी की सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rahul Mehar, चलिए चलते हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं vivo Y75 5G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, बाद में मैं आपको इसकी प्राइस बता दूंगा और प्राइस के हिसाब से इसको परचेस करना चाहिए या नहीं ये भी बता दूंगा। अगर Display की बात की जाए तो इसमें आपको 6.58 इंच की full H D plus I P S L C D display मिल जाती है, जिसमें आपको दस सौ अस्सी बाय चौबीस सौ आठ पिक्सल्स का रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा। ट्वेंटी एस टू नाइन का इसमें आपको एक्सपेक्टेड रेशियो मिल जाता है। 90.6% का इसमें आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिलेगा। ऊपर की साइड आपको Display में थोड़ी सी नॉच मिल जाती है, नीचे की साइड आपको बेजल्स थोड़े बड़े से देखने को मिलेंगे। और वहीं अगर मैं इसकी परफॉर्मेंस की बात करूं तो इस Smartphone में आपको परफॉर्मेंस के लिए प्रोसेसर मिल जाता है ऑक्टा कोर का, मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 के इसमें आपको एक 5G processor मिल जाता है, जिसमें आपको 2.2 गीगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड देखने को मिलेगी। 7 नैनोमीटर फैब्रिकेशन वाला इसमें आपको प्रोसेसर मिल जाता है। फन टच OS 12 देखने को मिलेगा जो कि एंड्रॉइड 12 बेस्ड है, और साथ ही इसमें आपको आठ जीबी की रैम मिल जाती है, चार जीबी की इसमें आपको वर्चुअल रैम भी देखने को मिलेगी। तो टोटल इस Smartphone में आपको बारह जीबी की रैम मिल जाती है। और अगर मैं इसके कैमरास की बात करूं तो इस Smartphone में आपको 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप मिल जाता है, जिसमें आपको 50 मेगापिक्सल का एक प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा, 2 मेगापिक्सल के इसमें आपको एक माइक्रो कैमरा मिल जाता है, 2 मेगापिक्सल के इसमें आपको एक बोके कैमरा मिल जाता है। वहीं अगर मैं इसके फ्रंट कैमरे की बात करूं तो इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बैटरी की अगर बात की जाए तो इसमें आपको पांच हजार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है। Vivo Y75 5G smartphone के स्पेसिफिकेशंस तो मैंने आपको बता दिए, अब मैं आपको इस Smartphone की प्राइस बता देता हूं इंडियन मार्केट की। तो इसकी प्राइस रखी गई इंडिया में आठ जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी की स्टोरेज के साथ इक्कीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए, जिसमें आपको चार जीबी की वर्चुअल रैम भी मिल जाती है। और इस Smartphone में मुझे एक डिसअपॉइंटिंग फीचर लगा जो कि है इसका एलसीडी पैनल। तो इस Smartphone में यही मेरे को डिसअपॉइंटिंग फीचर लगा, बिकॉज इक्कीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए की प्राइस में आपको एक एलसीडी पैनल वाली Display मिल रही है, तो ये थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग फीचर है। बाकी सारा कुछ इसमें ठीक ठाक है, जैसे कि 50 मेगापिक्सल का कैमरा, डायमेंसिटी 700 का प्रोसेसर, पांच हजार एम एच की बैटरी, बाकी सारा कुछ तो ठीक है, बट एलसीडी पैनल थोड़ा सा, तो अब ये आप पे डिपेंड करता है आपको Smartphone लेना है या नहीं। जो कुछ भी था मैंने आपको बता दिया।